आप सब विचार कर रहे होंगे कि ये गौर गौपाल दास्ची को क्या हो गया ये हिंदी में वीडियो क्यों बनाने लगे हाल ही में हम ये फेस्बुक लाइब सेशन कर रहे थे जहां सब लोग अपनी आदतों को बदलने का प्रयास कर रहे थे इस सीरीज का नाम था 21 Days Habit Challenge तो और सारे भारती ये बहनों को हमको हिंदी में ये संदेश सुनाना है लेकिन एक दिन तो हद हो गई एक व्यक्ति बार-बार कॉमेंट कर रहे थे हिंदी में बोलो हिंदी में बोलो और हमने ध्यान नहीं दिया तो कॉमेंट कि हिंदी में बोल कुत्ते हिंदी में बोल हमको किसी को आप कुत्ते कहते हो ना तो चोट पहुंचती है लेकिन संस्कृत में वही शब्द कुत्ता जब संस्कृत में कहा जाए श्वान तो उतनी चोट नहीं पहुंचती हिंदी में आपको किसी को मूर्ग कहना है तो आप कहोगे गदे कही के चोप पहुंचते हैं ना किसी को गदा कहोँ तो संस्कृत में यदि आपको गदा कहना आओ तो आपको होगे हे वैशाक नंदन अब जिसने भी वीडियो देखा है उसको आप वैशाक नंदन नहीं कहिएगा हो समझ जाãyएगा आप उसको गदा कह रहे संस्कृत भाषा ऐसी है यह संस्कृत लोगों की भाषा है और इसलिए इसमें कठोर से कठोर वचन जो होते हैं उसका प्रभावी मिर्दू हो जाता है सौफ्ट बन जाता है अब यदि संस्कृत भाषा में आप किसी आधुनिक उपकरण, आधुनिक वस्तू आधुनिक व्यंजनों को नाम देने का प्रयत्न करें तो कैसे सुनाई देगा यह दिया आपको संस्कृत में आईस्क्रीम कहना है तो आप कैसे कहोगे दुख धशरकरा युक्तहीम घनगोल गटू अब कुछ लोगों होते हैं उनका विश्वास होता है कि जीवन दुख धशरकरा युक्तहीम घनगोल गटू आईस्क्रीम के समान होना चाहिए उनके जीवन की फिलोसपी उनके जीवन का सिध्धान्त है कि जीवन एक आईस्क्रीम के समान है पिघलने से पहले मौज कर लो पिघलने से पहले मजा कर लो ये लोग स्वार्थ का जीवन जीते हैं बस मैं और मेरा किसी न किसी प्रकार से अपने जीवन में भोग करो, मौज करो, मस्ती करो और खुद सुखी रहो और खुश रहो हम कई बार कहते हैं जीवन एक मुंबत्ती की तरह होता है जिस प्रकार से आईस्क्रीम पिगलती है उस प्रकार से मुम्बत्य भी पिगलती है और मुम्बत्य के पिछे का सिध्धान्त है पिगलने से पहले दूसरों के जीवन में प्रकाश लाओ आईस्क्रीम भी पिगलती है, मौमबत्ती भी पिगलती है लेकिन मौमबत्ती पिगलते पिगलते दूसरों के जीवन में प्रकाश लाती है दूसरों के जीवन का कल्यान करती है और इसलिए हमारे जीवन की यात्रा आईस्क्रीम से मौमबत्ती तक की यात्रा है इस संसार में कई मौमबत्या हुई है जिन्होंने निस्वार्त भावना से दूसरों की सेवा किये जिन्होंने अपनी मौज, अपनी मस्ती, अपना सुख इसका विचार ही नहीं किया है हम मेंसे कई लोग है जो यह मौमबत्य नहीं बन सकते किन्तो क्योंकि हम मौमबत्ती नहीं बन सकते इसलिए हमको आइस क्रीम नहीं रहना चाहिए आइस क्रीम से धीरे धीरे मौमबत्ती की और प्रगति करनी चाहिए निश्चित रूप से जब हम दूसरों की सहायता करते हैं दूसरों के जीवन में प्रकाश लाने का प्रेत्न करते हैं दूसरों के सेवा करते हैं दूसरों के जीवन में कुछ योगदान देते हैं इस सेवा से, इस सहायता से, इस योगदान से हमारे रिदय को, हमारी आत्मा को संतोष पराप्त होता है यदि जीवन में सच्चा संतोष पाना चाहते हो, यदि जीवन में सच्चे सुख का अदुभव करना चाहते हो, तो भले छोटी मात्रा में क्यों नहों, लेकिन निस्वार्थ सेवा करने का प्रयांद कीजिए। और इसलिए हम प्रही बार कहते हैं, यदि वास्तों में आपको योगी बनना हो, तो सारुप्रथम किसी के लिए उपयोगी बनो, धन्यवार्थ